इधर चतरा के टंडवा थाना क्षेत्र के बड़की नदी के तेज धार में बहकर लापता हुए बारह साल के बच्चे का दूसरे दिन भी सुराग नहीं मिल पाया है। पहले दिन एन टी पी सी के स्थानीय गोताखोरों की टीम ने बच्चे की खोजबीन की। इसके बाद जिला प्रशासन ने एन डी आर एफ की टीम को रांची से बुलाया। एन डी आर एफ की टीम पूरे दिन बच्चे को तलाशती रही, लेकिन कुछ भी पता नहीं चल पाया। ग्रामीणों ने जिला प्रशासन पर शिथिलता का आरोप लगाया है।
हमें सूचना मिली थी कि यहाँ पे जो ये यहाँ पे मंदिर है, इसके बगल में जो नदी बह रही है, ये इसमें एक बच्ची कल ड्रोन डूब रखी है। तो हमारी टीम सुबह ही यहाँ पे पहुँच गई थी। हमने तकरीबन आठ बजे से ऑपरेशन शुरू कर दिया था। जैसे ही हमने पूछा ग्रामीणों से कि कहाँ पर इंसिडेंट हुई, तो उन्होंने बताया कि जो मंदिर के शिव जी जी का मंदिर है उसके बाएं साइड में बच्ची को देखा गया था। हमने सबसे पहले आते ही वहाँ पे अपने डीप ड्राइवरों को उतारा, वहाँ पे सर्च करा। इसके पश्चात हमने कांटा सर्च के द्वारा फर्दर आगे का जो चट्टानी वाला इलाका है उसको सर्च करा।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। News eleven Bharat, सच है तो दिखेगा।